नमस्कार, मैं हूँ प्रवीण और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक का Daily Round-up शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। किसान आंदोलन के समर्थन में दिल्ली महिला छात्र मजदूर संगठनों का हल्ला बोल। सरकार और किसानों के बीच की चौथे चरण की चर्चा खत्म, अगली बैठक 5 दिसंबर को। कोरोना अपडेट, देश में पिछले 24 घंटों में छत्तीस हजार पाँच सौ पंचानवे नए मामले, 540 मरीजों की मौत। हमारी चौथी और आखिरी खबर, भोपाल गैस त्रासदी, 36 साल के बाद भी सरकार की बेरुखी का सामना कर रहे हैं पीड़ित। किसानों के आंदोलन के समर्थन में कई संगठनों ने दिल्ली के जंतर मंतर पर प्रदर्शन किया। इस प्रदर्शन में दिल्ली के नागरिकों सहित श्रमिकों, महिलाओं, छात्रों, युवाओं एवं बुद्धिजीवियों लोगों ने किसानों के साथ एकजुटता के साथ विरोध प्रदर्शन किया है, जिसमें मांग की गई है कि सरकार को किसानों की मांगों और दुर्दशा पर ध्यान देना चाहिए और 3 कृषि कानूनों को रद्द कर देना चाहिए। आपको बता दें कि प्रदर्शनकारी किसानों का कहना है कि इन अधिनियमों का उद्देश्य खेती और जमीनों को बेवजह भूखे कॉरपोरेट की सेवा में सौंपना है और संघर्षरत किसानों को बड़े संकट में छोड़ना है। यह संकट ऐसे समय में बढ़ जाता है जब हमारी अर्थव्यवस्था लगातार बिगड़ती जा रही है। पूरे देश में लाखों किसान विरोध कर रहे हैं और दिल्ली की सीमाओं पर दमन और पुलिस की हिंसा, जैसे कि इस भीषण ठंड में वाटर कैनन, आंसू गैस से किसानों पर हमला किया गया। इसकी निंदा करते हुए सैकड़ों की संख्या में लोगों ने जंतर मंतर पर अपना विरोध जताया।
आज हम यहाँ प्रदर्शन कर रहे हैं। आ, सिर्फ महिलाएं नहीं हैं, महिला हैं, आ, किसान हैं, खेत मजदूर हैं, आ, मिल मजदूर हैं, छात्र हैं, टीचर्स हैं, आ, दूसरे जो कंसर्न सिटीजन्स हैं वो हैं, एनजीओज हैं, बहुत लोग मिल करके ये प्रदर्शन कर रहे हैं। ये किसानों से एकजुटता दिखाने के लिए है। ऐसा नहीं है कि हम बॉर्डर पे जो किसान बैठा है उनके पास नहीं जा रहे, हम वहाँ भी जा रहे हैं और यहाँ पर प्रोटेस्ट कर रहे हैं। दिल्ली में प्रोटेस्ट करना ज़रूरी है। दिल्ली में किसान को आने नहीं दिया गया है। किसान के साथ ऐसा बर्ताव कर रहे हैं जैसे पहले ज़माने में दुश्मनों को अपने देश के बाहर गड्ढे खोदकर आने से रोका जाता था, उस तरह का बर्ताव किसानों के साथ हो रहा है जो आज तक कभी नहीं हुआ। एक स्टेट के किसान को दूसरे स्टेट के किसान से लड़वाने की हरकतें हो रही हैं। ये दिखाया जा रहा है कि ये पंजाब का आंदोलन है, जबकि ये पूरे देश का आंदोलन है। और तो और किसानों के खिलाफ पैरामिलिट्री फोर्सेस को भी लगा दिया है। तो जवान को एक जमाने में नारा होता था, जय जवान जय किसान। आज उन्होंने जवान और किसान को एक दूसरे के मुखालिफ खड़ा करने की हरकतें शुरू की हैं। मतलब ये लोग हिंदुस्तान ही के लोगों को आपस में विभाजित करने की पूरी पूरी साजिश कर रहे हैं। हम इसके खिलाफ हैं। हम सबकी ये मांग है कि किसानों के जो किसान विरोधी बिल हैं उन बिलों को वापस करें। ये बिल सबके खिलाफ हैं, आम जनता के, मेहनत कश के। इसलिए ये आंदोलन जन आंदोलन है, जन आंदोलन है, जनवादी आंदोलन है और हम सब इस आंदोलन में शरीक हैं।
आज यहाँ पार्लियामेंट स्ट्रीट के अंदर जो दिल्ली के सिविल सोसाइटी है, दिल्ली के मैस ऑर्गेनाइजेशन है, उन लोगों ने तय किया था कि वो किसानों के पक्ष में और जो तीन कृषि कानून है उसके विरोध में आंदोलन करेंगे। दिल्ली की सरकार ने, केंद्र की सरकार ने तो किसानों को बॉर्डर पर रोक दिया, लेकिन हम ये बताना चाहते हैं कि दिल्ली की जनता किसानों के साथ है। ये जो प्राइवेट हाथों में किसानी जमीन और हमारी खाद्य सुरक्षा को रखने की कोशिश की जा रही है, ये कवायद कभी भी मंजूर नहीं की जाएगी। और ये निर्णायक लड़ाई के अंदर दो खेमे हैं, एक तरफ किसान, भारत की जनता, भारत के मजदूर, और दूसरी तरफ मोदी जी के नेतृत्व में अदानी और अंबानी जो कॉरपोरेट को फायदा पहुंचाना चाहते हैं और ये देश की जनता के हक हुकूक के लिए लड़ रहे हैं। लड़ाई बिल्कुल साफ है और दिल्ली ने तय किया है कि वो किसानों के साथ है और इस निर्णायक लड़ाई के अंदर जब तक कृषि बिल वापस नहीं होंगे ये लड़ाई जारी रहेगी।
कृषि कानून के विरोध में केंद्र सरकार और किसानों के बीच की बैठक करीब आठ घंटे के बाद खत्म हुई। कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने बताया कि बातचीत सौहार्दपूर्ण वातावरण में हुई। फिलहाल दोनों के बीच बातचीत से कोई नतीजा नहीं निकल सका, लेकिन दोनों पक्षों ने 5 दिसंबर को एक बार फिर से मिलने का फैसला किया है। किसान यूनियन के नेताओं से मुलाकात के बाद केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र तोमर ने कहा, आज किसान यूनियन के साथ भारत सरकार के चौथे चरण की चर्चा पूरी हुई है। किसान यूनियन ने अपना पक्ष रखा है और सरकार ने अपना पक्ष। आज बहुत अच्छे वातावरण में चर्चा हुई है। किसानों ने बहुत सही से अपने विषयों को रखा है। जो बिंदु निकले हैं उन पर हम सब लोगों ने लगभग की सहमति बनी है। परसों बैठेंगे तो इस बात को और आगे बढ़ाएंगे। उन्होंने कहा, किसान यूनियन और किसानों की चिंता है कि नए एक्ट से एपीएमसी खत्म हो जाएगी। भारत सरकार इस विचार, इस बात पर विचार करेगी कि एपीएमसी सशक्त हो और एपीएमसी का उपयोग और बढ़े। किसान यूनियन की पराली के विषय में एक अध्यादेश पर शंका है। विद्युत एक्ट पर भी उनकी शंका है। इस पर भी सरकार चर्चा करने के लिए तैयार है। आज बैठक का चौथा चरण समाप्त हुआ। परसों यानी 5 दिसंबर को दोपहर में 2 बजे यूनियन के साथ सरकार की मुलाकात फिर से होगी और हम किसी अंतिम निर्णय पर पहुंचेंगे।
दूसरी ओर सरकार के साथ बैठक के बाद भारतीय किसान यूनियन के प्रवक्ता राकेश टिकैत ने कहा, सरकार ने एमएसपी पर संकेत दिए हैं, सरकार बिलों में संशोधन चाहती है। आज बात कुछ आगे बढ़ी है, आंदोलन जारी रहेगा। 5 दिसंबर को बैठक फिर से होगी। इससे पहले किसान नेताओं ने बृहस्पतिवार को यहां तीन केंद्रीय मंत्रियों के साथ हुई बैठक के दौरान दिए गए भोजन को खाने से मना कर दिया और इसके बजाय सिंघू बॉर्डर से अपने एक वाहन में लाया गया खाना खाने की तहरीर दी। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज शुक्रवार यानी 4 दिसंबर को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के छत्तीस हजार पाँच सौ पंचानवे नए मामले सामने आए हैं। इसके अलावा कोरोना से 540 मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित बयालीस हजार नौ सौ सोलह मरीजों को ठीक किया जा चुका है और कुल एक्टिव मामलों में से 6,861 मामले कम हुए हैं। देश में कोरोना के मामलों की संख्या बढ़कर पंचानवे लाख इकहत्तर हजार पाँच सौ उनसठ हो गई है, जिनमें से अब तक एक लाख उनतालीस हजार एक सौ अट्ठासी मरीजों की मौत हो चुकी है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताजा जानकारी के अनुसार देश में रिकवरी रेट बढ़कर चौरानवे दशमलव एक नौ फीसदी हो गया है, यानी कुल मरीजों में से अब तक नब्बे लाख सोलह हजार दो सौ नवासी मरीजों को ठीक किया जा चुका है। देश में अब कुल एक्टिव मामलों की संख्या घटकर चार दशमलव तीन चार फीसदी यानी चार लाख सोलह हजार बयासी हो गई है। आईसीएमआर द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार अब तक चौदह करोड़ सैंतालीस लाख सत्ताईस हजार चार सात सौ उनचास सैंपल की जांच की गई है, जिनमें से ग्यारह लाख सत्तर हजार एक सौ दो सैंपल की जांच बीते 24 घंटों में हुई है। पिछले 36 सालों से सरकार की बेरुखी का सामना कर रहे भोपाल गैस पीड़ितों के लिए साल 2020 एक कहर बनकर सामने आया है। 22 मार्च को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की कोरोना संक्रमण की रोकथाम के लिए जनता कर्फ्यू की अपील के ठीक एक दिन बाद मध्य प्रदेश सरकार ने भोपाल मेमोरियल अस्पताल को राज्य स्तरीय कोरोना उपचार केंद्र बना दिया। यह जानते हुए भी कि बीएमएचआरसी मध्य प्रदेश सरकार के अधीन नहीं है। 23 मार्च को कोविड 19 बीमारी की रोकथाम हेतु मध्य प्रदेश सरकार ने बीएमएचआरसी को राज्य स्तरीय कोविड 19 उपचार संस्थान के रूप में चिन्हित कर दिया। सरकार के इस निर्णय ने पहले से ही कई खतरनाक बीमारियों से लड़ रहे गैस पीड़ितों को झकझोर कर रख दिया। मध्य प्रदेश सरकार के इस फैसले पर कड़ी आपत्ति दर्ज करते हुए भोपाल गैस पीड़ित महिला उद्योग संगठन और भोपाल गैस पीड़ित संघर्ष सहयोग समिति ने प्रमुख सचिव स्वास्थ्य विभाग मध्य प्रदेश सरकार को इस आदेश को तुरंत निरस्त करने के लेकर पत्र लिखा। मध्य प्रदेश सरकार द्वारा इस मामले में संज्ञान न लेता देख भोपाल गैस पीड़ित महिला उद्योग संगठन और भोपाल गैस पीड़ित संघर्ष सहयोग समिति ने उच्चतम न्यायालय से मदद की गुहार लगाई। इस दौरान एक अन्य मामले की सुनवाई के चलते सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में मध्य प्रदेश हाईकोर्ट के सामने अपनी बात रखने को कहा। इस बीच मध्य प्रदेश सरकार ने अपने पूर्व के निर्णय को पलटते हुए भोपाल मेमोरियल अस्पताल में दोबारा से केवल भोपाल गैस पीड़ितों के उपचार को शुरू करने का निर्णय 15 अप्रैल को लिया।
इसी तरह मध्य प्रदेश सरकार का एक दूसरा फैसला जिसने गैस पीड़ितों को पीड़ा बढ़ाने का काम किया था, वो था दिसंबर 2019 से विधवा पेंशन की राशि को बंद कर देना। इस फैसले के खिलाफ बालकृष्ण नामदेव की संस्था भोपाल गैस पीड़ित निराश्रित पेंशन भोगी संघर्ष मोर्चा ने मध्य प्रदेश सरकार के खिलाफ कई प्रदर्शन किए और आज भी प्रमुखता से आवाज उठाने का काम कर रही है। भोपाल गैस पीड़ित महिला उद्योग संगठन और भोपाल गैस पीड़ित संघर्ष सहयोग समिति ने इस मामले को लेकर राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग से मदद की गुहार की। आज के Daily Round-up में बस इतना ही। न्यूज़ क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर हमें फॉलो करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।